राहुल गांधी खुद ही पप्पू है, उन्हें कुछ पता नहीं है। किसान है वो, आलू में से सोना उगा देता है, भिंडी में से गोबर उगा देता है, वो तो किसान नहीं है। उन्हें किसान बगला रहे हैं किसान को, महेंद्र सिंह टिकैत पे हाथ रख रखा है, वहाँ कोई किसान नहीं है, सिर्फ पैसे वाले बैठे हैं, पैसे वाले। पैसा मिल जाएगा उठ के चल देंगे, जिस दिन पैसा खत्म हो जाएगा अपने घर चल देंगे। फंडिंग हो रहा है विदेश से।
राहुल पाहुल सब बेकार है, Modi जी बढ़िया है बस। राहुल जी के दिमाग में फर्क आ गया, वे मेंटल हो गए इस टाइम।
कानून में कुछ काला नहीं है, सिर्फ राजनीति है और कुछ नहीं है, सिर्फ ओनली राजनीति। कानून में कुछ काला नहीं है, बहुत अच्छा कानून बना है, किसानों के लिए बहुत अच्छा कानून है। हम भी किसान हैं, मैं दो सौ बीघे धरती बोता हूँ, दो सौ बीघे मेरे तरफ गेहूँ है इस टाइम जो बो रहा हूँ मैं। हम तो नहीं गए वहाँ, पता का-, कानून अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है कानून में, लेकिन राजनीति करनी है, पैसा चाहिए।
राहुल गांधी ने देश को बिल्कुल बर्बाद कर दिया, कांग्रेस ने बिल्कुल मट्टी में मिला दिया देश को।
यहाँ पर मेरे साथ कुछ और लोग मौजूद हैं जिनसे हम बात करना चाहेंगे राहुल गांधी की स्टेटमेंट के बारे में। अभी जो राहुल गांधी कुछ दिन पहले ये कह रहे थे कि 2 करोड़ किसानों के वो सिग्नेचर करा के लाए हैं इस कानून के लिए, आज वो राहुल गांधी दिखाई क्यों नहीं दे रहे कहीं पे?
राहुल गांधी खुद ही पप्पू है, उन्हें कुछ पता नहीं है। किसान है वो, आलू में से सोना उगा देता है, भिंडी में से गोबर उगा देता है, वो तो किसान नहीं है। उन्हें किसान बगला रहे हैं किसान को, महेंद्र सिंह टिकैत पे हाथ रख रखा है, वहाँ कोई किसान नहीं है, सिर्फ पैसे वाले बैठे हैं, पैसे वाले। पैसा मिल जाएगा उठ के चल देंगे, जिस दिन पैसा खत्म हो जाएगा अपने घर चल देंगे। फंडिंग हो रहा है विदेश से।
इतने दिनों से राज किया कांग्रेस ने, 60 साल तक, 58 साल यानी कि 58 साल तक उन्होंने राज किया और उसके बाद अगर Modi सरकार की तरफ से कानून लाया जाता है तो ये क्यों कहा जा रहा है कि काला कानून है? क्या काला है इसमें, आप भी मुझे बताइए, आप भी किसान हैं, बताइए।
सब Modi से चिढ़ते हैं। राहुल गांधी परेशान है बहुत ज़्यादा, जो पैंसठ साल राज करता है फिर दर दर भटकता फिर रहा है, कहीं हार रहा है। अब देखा ना कहाँ जाके चुनाव लड़ा, कहाँ पे लड़ा चुनाव, वहाँ से छोड़ दिया, वहाँ से वो स्मृति ईरानी जीती, पता जीतना नहीं था, वायनाड से जाके लड़ा,
उन्हीं के क्षेत्र से।
ठीक है ना। तो वो तो पागल हो गया, भांग खा ले, पता ना भांग पीता है, धतूरा खाता है, कुछ पता नहीं है, उसे बोलने का भी पता नहीं क्या है।
और बोलने का भी नहीं पता। अब जिस तरीके से राहुल गांधी, अब जब किसानों की समस्या है, जो ये कहते हैं कि हम किसानों के साथ खड़े हैं, आज जब किसान भाइयों को उनकी ज़रूरत है कि आइए बताइए, गलतफहमी बताइए, जब कल narendra singh tomar जी ने पूछा, उन्होंने बताया कि बताइए कानून में क्या काला है, तो फिर कोई बताता क्यों नहीं है कि आखिरकार क्या काला है?
कानून में कुछ काला नहीं है, सिर्फ राजनीति है और कुछ नहीं है, सिर्फ ओनली राजनीति। कानून में कुछ काला नहीं है, बहुत अच्छा कानून बना है, किसानों के लिए बहुत अच्छा कानून है। हम भी किसान हैं, मैं दो सौ बीघे धरती बोता हूँ, दो सौ बीघे मेरे तरफ गेहूँ है इस टाइम जो बो रहा हूँ मैं। हम तो नहीं गए वहाँ, पता का-, कानून अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है कानून में, लेकिन राजनीति करनी है, पैसा चाहिए। चुनाव आ रहे हैं you-, UP के, Uttar Pradesh चुनाव आ रहे हैं, वो सोच रहा चुनाव लड़के जीत जाएगा, दो बार लड़ा जमानत जब्त होगी।
तो जिस तरीके से चीज़ें आ रही हैं सामने, कुछ लोग कह रहे हैं बाहर की बाहर के जो देश हैं वो भी कह रहे हैं। आप ये क्या कहना चाहोगे सर, जो अभी कुछ दिन पहले ट्वीट किया था एक बड़ी किसान रेहाना ने जो ट्वीट किया था कृषि को लेकर, तो मतलब जैसे कि रेहाना जिस तरीके से, तो आपको क्या लगता है कि वो किसानों का समर्थन कर
वो गलत है, गलत है, वो फंडिंग से बोल रही है, वो भी फंडिंग से बोल रही है वो भी।
फंडिंग से बोल रही है। अच्छा सर ये बताइए, जो जो महान बड़ी जो किसान थी अभी जो कुछ दिन पहले ये कह रही थी हिंदुस्तान की स्थितियों को लेकर ये बोल रही थी कि किस ये जो हिंदुस्तान है यहाँ पर किसानों के साथ गलत हो रहा है, मैं अभी भी किसानों के साथ खड़ी हूँ। ग्रेटा थनबर्ग जो इंग्लैंड में बड़ी किसान है,
उन्हें क्या पता, वो तो जो ये यहाँ से बोल लेंगे, ये विपक्षी पार्टी वही बोल लेंगे, वो तो उनके कहीं से बोल रहे हैं वे भी। और इनका मकसद ये कानून रद्द करवाना है ये, और कुछ नहीं है। फिर तीन तलाक रद्द कराएंगे, फिर सी ए कराएंगे, फिर तीन सौ सत्तर हटाएंगे। मेन जो बात है वो तीन सौ सत्तर की है और कुछ नहीं है इस देश में, और कुछ नहीं है।
अभी तो इसीलिए खड़े, इसीलिए खड़े के लिए, फौज के लिए भी खड़े हो जाएंगे।
और Modi जी ना तो किसी का आगे झुके और ना झुकेंगे, चाहे कोई विदेश का हो या कोई हमारे देश का हो, वो झुकेंगे नहीं, क्योंकि वो गलत काम करते ही नहीं है, ना योगी जी करते ना Modi जी करते।
राहुल गांधी तो अभी 200 करोड़ किसानों के सिग्नेचर लेकर आए थे और बोल रहे थे कि ये काला कानून है, तो ये 200 करोड़ में से आप में से था कोई जिसने साइन किए थे?
वो सर मैडम, वो तो हाफ माइंड है, उसको पता नहीं है। उन्होंने तो ये पचपन साल जो राज करा है इस पर, इन्होंने तो गरीबी रेखा से नीचे पहुंचा दी हम भी, किसान भी। ये जो कानून अब ला रहे हैं ये अब से तीस साल पहले ले आते तो अब लो तो बहुत समाधान हो जाता, हमारी आय दो गुनी हो जाती, चार गुनी हो जाती।
देश को ही खत्म कर
लेकिन Modi जी कोशिश कर रहे हैं। अब Modi जी क्या क्या कर रहे हैं, उन्हें किसान भी देखने,
अब देश जो
जब से Modi जी आए
उन्होंने
है, अब देश जो आमदनी की तरफ,
किसान बहुत खुश है। जब से Modi जी आए किसान बहुत खुश है जी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Modi जी
वो गलत नहीं कर सकते।
कांग्रेस और राहुल गांधी तो ये कहते हैं कि सरकार किसान विरोधी है,
सब बेकार है, ये राहुल पाहुल सब बेकार है, Modi जी बढ़िया है बस।
ये जितने किसान हैं ये पार्टियों के ही किसान हैं, कांग्रेस के और लेफ्ट के। अगर BJP का अगर एक आदमी भी वहाँ दिखा दें तो हमें खोद के कटवा दो, एक भी आदमी BJP का वहाँ नहीं है।
पर ये तो कह रहे थे अभी कुछ दिन पहले जो 26 तारीख के दिन घटनाक्रम हुआ, जो हमारे पुलिसकर्मियों को घायल किया गया, मारा पीटा गया उनके साथ, तो कांग्रेस तो ये कहती है कि ये भाजपा के गुंडे घुस गए थे।
हाँ, ये भाजपा की, ये तो ऐसी बताएंगे ना, अपने ही गुंडे हैं उनके और अपने आप, हाँ जेल से छुड़वाने के लिए ये सब इनका फंडा है अपना। इतने राहुल गांधी इतने अगर वो हैंगे चाहते इनके, तो फिर वायनाड से क्यों लड़े, अमेठी से लड़ लेते, जांच पड़ जाएगी।
राहुल गांधी अभी ये कह रहे थे कुछ दिन पहले कि हम किसानों के साथ खड़े हैं, तो फिर किसानों को वो समझाते क्यों नहीं है कुछ?
किसानों के लिए वो कभी साथ नहीं थे, ना हैं ना होंगे कभी। Modi जी किसानों के साथ हैं और Modi जी रहेंगे जब तक हैं।
राहुल जी के दिमाग में फर्क आ गया, वे मेंटल हो गए इस टाइम।
राहुल गांधी जिस तरीके की बात करते हैं किसानों को लेकर, वो ये कहते हैं कि किसानों के साथ गलत कर रही है Modi सरकार, आपको क्या लगता है कि राहुल गांधी कितना सही बोलते हैं आपके लिए?
राहुल गांधी उस परिवार से, राजा परिवार से, उसने कभी खेती देखी नहीं, खेती होती उसे खेती के बारे में क्या पता।
माननीय Modi जी हैं, वो ज़मीन से जुड़े हुए नेता हैं, ज़मीन से उठ के ऊपर गए हैं। उन्हें खेती के बारे में पता किसान कैसे परेशान है, किसान कैसे भला हो सकता है। राहुल गांधी तो आते ये पता ही नहीं होगा पानी कैसे चलता है खेत में, भरा किसे बोलते हैं, उसे कुछ पता ही नहीं होगा, उसे कुछ इस चीज़ का पता ही नहीं है खेती के बारे में, वो क्या बताएगा? वो तो कुछ ही बोला जाए जो सो बोलना है।
राहुल गांधी के बारे में भी आपने कहा कि राहुल गांधी को खेतियों के बारे में नहीं पता और राहुल गांधी की पार्टी कांग्रेस उसी बड़ी किसान का सपोर्ट करती है। रेहाना जो कि बाहर अमेरिका में गाने गाती हैं, सिंगर हैं वो, और जब वो किसानों को लेकर ट्वीट करती हैं तो उसको इनके नेता सपोर्ट करने पहुंच जाते हैं, सुरजेवाला जैसे। कितनी बड़ी किसान है रेहाना?
रियाना इतनी बड़ी किसान है कि उसे फंडिंग आ रहा है सब, वो फंडिंग फंडिंग ही किसान है, खेती के किसान नेता नहीं है वो, वो फंडिंग है सब मामला। पैसा आ रहा है, पैसा रख रहे हैं, इन्हें बांट रहे हैं, यहाँ दे देगा इन्हें बगला रहे हैं।
इन्होंने तो हमारे जवानों पे भी उठाया है,
ये भोले भाले किसान हैं। किसान इतना भोला होता है, बहुत ही भोला, उसे कोई जो कुछ बोलेगा वहीं चल देगा।
ये सूरज जवानों पे भी उठाया है कि इन्होंने स्ट्राइक नहीं किया है। अब कहाँ से पता लग रहा है कि अब तो पाकिस्तान के मुख्यमंत्री वही बता रहे हैं कि जी इतनी स्ट्राइक हुई है, इतने जवान मर गए आदमी यहाँ पे, इतने आदमी मर गए, आतंकवादी मर गए, अब कहाँ से होगा वो?
जनता पढ़ चुकी है तो फिर क्या बोलना चाहोगे उस कांग्रेस के लिए जिन्होंने इतने सा
कांग्रेस जो है एक बहुत बेकार पार्टियों में से है, अब इसकी छवि बिल्कुल धूमिल कर दिया Modi जी ने।
देश बर्बाद करके फेंक दिया इसने। राहुल गांधी ने देश को बिल्कुल बर्बाद कर दिया, कांग्रेस ने बिल्कुल मट्टी में मिला दिया देश यो।
अब तो ये इंग्लैंड ही चले जाए तो घना अच्छा।
बड़ा अच्छा है।
हाँ, Modi तो, Modi जी तो दो हज़ार उनतीस तक तो रहेंगे ना, प्रोग्राम तो उनका पैंतीस तक का है। अगर ठीक ठाक रहे हेल्थ उनकी तो उसके बाद फिर योगी जी आ जाएंगे, तो इनका तो ख़त्म है मामला।
अभी आपने योगी जी का नाम लिया, अभी Uttar Pradesh में चुनाव आने वाले हैं, राजनीति की जा रही है और ये कहा जा रहा है कि ये जो सरकार है वो किसान विरोधी है, अन्नदाता की विरोधी है। तो क्या लगता है ये जो बीस इक्कीस पार्टियां जितनी भी एक साथ हो चुकी हैं, BJP को हराने के लिए क्या होगा इस बार के आने वाले इलेक्शन में?
ये, ये तो दस परसेंट में भी ना है, योगी जी ही आने हैं और, और ज़्यादा सीट्स आएंगे अब के, पहले से भी ज़्यादा आएंगे।
एक तरफा होएगा, पहले से भी ज़्यादा हिसाब बनेगा योगी जी का अब के।
ये तो जो इनके, ये तो कांग्रेस के लेफ्ट के यही तो आदमी बैठे हैं वहाँ भी धरने पे है, BJP का तो एक भी आदमी नहीं है।
अच्छा, rakesh tikait के लिए क्या कहना चाहोगे?
rakesh tikait जी ने एक वोट दे दी होगी Modi जी को, उसके उसका धर्म खा लेंगे वे ना, बाकी परिवार में एक ने नहीं दी होगी। अद्धी होगी तो उन्होंने या तो अपने आदमी को दे दी होगी सतपाल जी को, या उन्हें दे दी होगी, वे भी जाट ही हैं। ये जाट जाट को ही दे सके, हमें तो वोट देने के ना, ये Modi जी को ना देने के, ये तो हमारे खिलाफ ही रहेंगे बेचारे।
rakesh tikait ने जिक्र किया था कि मैंने Modi जी को वोट दिया था, आज वही rakesh tikait कहते हैं कि हम Modi जी को गद्दी से हटा देंगे।
हाँ, वो एक ही वोट हटा देगी उन्हें गद्दी से।
तो एक वोट में अब जो टिकैत की बात चलेगी तो ठीक है, नहीं गलत है फिर
नहीं, सवा BJP पूर्ण बहुमत से है। लेफ्ट उन जो उनके साथ जो घटक दल है उनकी भी जरूरत नहीं है उन्हें आज की डेट में, तो वे भी चाहे भग जाओ सब, जब भी गवर्नमेंट चलेगी दो हज़ार चौबीस तक तो ये, और चौबीस के बाद फिर आएगी, उसके बाद फिर आएगी। इनका तो नंबर दो हज़ार पचास तक के लपेट में आएगा अगर आया तो, और का तो ना आने का नहीं।
आती रहेगी। अब 60 साल तक Modi जी का ही राज रहना है,
Modi जी के मरे पर ही आएगा इनका नंबर, आएगा तो ना आवा नहीं,
नहीं आएगा।
60 साल तक अब Modi जी रहेंगे।
नहीं आएगा।
जितने दिन कांग्रेस ने राज करा इतने दिन Modi जी करेंगे।
एक सौ दस साल जिएंगे Modi जी तो सौ साल तक तो करेंगे ये।